तो दोस्तों फिर हम बात करने वाले L N T technology services that is L T T S L N T group की एक बहुत ही बड़ी और दिग्गज IT company जिसके फाइनली हमें क्वार्टर टू के रिजल्ट्स एफ वाई ट्वेंटी फाइव के लिए आज आउट होते हुए देखने को मिल चुके हैं। तो देखते हैं कि किस तरह का परफॉर्मेंस कंपनी ने हमें यहाँ पर क्वार्टर टू में दिखाया है। उसके साथ साथ हम यहाँ पर इसी वीडियो के अंदर कंपनी के टेक्निकल्स भी समझेंगे कि नंबर्स अगर पॉजिटिव है तो क्या लेवल्स रहेंगे एंड अगर नंबर्स नेगेटिव है तो कल क्या रिएक्शन हमें यहाँ पर जो है वो देखने को मिलेगा। तो हो सके तो पूरा वीडियो देखने की कोशिश करना और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो यूट्यूब चैनल को प्लीज़ यहाँ पर सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी हिट ज़रूर करना। Now starting with the result, सबसे पहले बात कर ले अगर हम यहाँ पर इंटरिम डिविडेंड की, तो कंपनी ने आपको यहाँ पर एक इंटरिम डिविडेंड जो है वो अप्रूव करके दिया है जो कि पर शेयर सेवनटीन रुपीज़ का रहेगा। रिकॉर्ड डेट की अगर हम यहाँ पर बात करें तो जो रिकॉर्ड डेट रहेगी वो रहेगी October twenty fifth, that means twenty fifth October से पहले पहले अगर आपके पास यहाँ पर क्या है आ, मतलब LTTS के शेयर्स है तो आप डिविडेंड के लिए डेफिनेटली जो है वो एलिजिबल हो जाओगे। Now starting with the number, सबसे पहले कंपनी का टोटल इनकम जितने भी फिगर्स है वो रुपीज़ इन मिलियंस में और ये है कंपनी के consolidated numbers. Last year income था two thousand four hundred twenty seven crore, last quarter में था two thousand five hundred and twenty four crore, इस क्वार्टर में two thousand six hundred thirty seven crore का। तो क्लियर है कंपनी का income yearly as well as quarterly दोनों बेसिस के ऊपर अच्छी तरीके से ग्रो हुआ है। Second thing, total expenses last year one thousand nine hundred and something around ninety one crore, last quarter में two thousand and ninety one crore, इस क्वार्टर में two thousand hundred and ninety seven crore के। तो रेशनली कंपनी का जो खर्चा है वो क्वार्टरली ईयरली दोनों बेसिस के ऊपर हमें अल्टीमेटली बढ़ता हुआ देखने को मिला है। Now net profit for the period की अगर हम बात करें तो लास्ट ईयर कंपनी का प्रॉफिट था three hundred and fifteen crore, last quarter में था थ्री हंड्रेड एंड थर्टीन करोड़ एंड इस क्वार्टर में थ्री हंड्रेड एंड ट्वेंटी करोड़ का। तो प्रॉफिट कंपनी का ईयरली भी बढ़ चुका है, क्वार्टरली भी बढ़ चुका है, लेकिन कोई बड़े मार्जिन के साथ ग्रो नहीं किया। एकदम हल्की फुल्की ग्रोथ हमें यहाँ पर जो है वो देखने को मिली और मार्केट की एक्सपेक्टेशंस भी इतनी ही थी। EPS last year twenty nine point eighty four, last quarter में twenty nine point sixty five इस क्वार्टर में थर्टी पॉइंट ट्वेंटी के अराउंड का। तो बाकी ओवरऑल नंबर्स हमें यहाँ पर काफ़ी हद तक पॉजिटिव ही देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों अब हम यहाँ पर चेक कर लेते हैं कंपनी के टेक्निकल्स। टेक्निकली आज यहाँ पर जो है वो हमें LTTS के अंदर ओवरऑल IT sector negative होने के बावजूद भी अच्छी खासी यहाँ पर जो है वो हमें तेज़ी और उसी के साथ काउंटर के अंदर हमें यहाँ पर एक अच्छी खासी पॉजिटिव प्रोविजनल क्लोजिंग भी देखने को मिली है, राइट। और अब यहाँ पर हमारा फर्दर व्यू कल के लिए क्या रहेगा, तो हमने जैसे कि देखा कि कंपनी का इनकम बढ़ चुका है, कंपनी के एक्सपेंसेस जो है वो हमें कंट्रोल देखने को मिल रहे हैं और उसके साथ साथ कंपनी का जो प्रॉफिट है वो छोटे से ही सही इनलाइन जैसा ही बट ग्रो करता हुआ देखने को मिला है। That means कहीं ना कहीं नंबर्स तो पॉजिटिव है। अब देखना ये है कि क्या ये मार्केट के एस्टिमेट्स को कंपनी के नंबर्स बीट कर पाते हैं या नहीं। अगर एस्टिमेट्स को बीट किया तो कल शायद से गैप अप ओपनिंग आपको देखने को मिलेगी। कल के लिए अगर मान लो गैप अप ओपनिंग होती है तो resistance will be five thousand and six hundred rupees, but अगर मान लो गैप डाउन ओपनिंग होती है तो सपोर्ट इसका रहेगा फाइव थाउजेंड एंड स्टॉक ये जो बड़ी रेंज है उसके बीच में ही आपको ट्रेड करता हुआ देखने को मिलेगा।
राइट। तो अभी फ़िलहाल थोड़ा सा केयरफुल रहे, कल डायरेक्ट ओपनिंग पे कोई यहाँ पर बाइंग सेलिंग ना करे, बाकी अल्टीमेटली पैसा आपका है, आपकी मर्जी, बट हो सके तो बाइंग सेलिंग करने से पहले जो भी आपके गाइड है, आपके फाइनेंशियल एडवाइज़र है, उससे एक बार यहाँ पर जो है वो कंसल्ट ज़रूर करें।